Hello students, welcome back to my channel. Hope करता हूँ आप आप सभी लोग अच्छे होंगे और घर पे पढ़ाई कर रहे होंगे। तो जैसे कि मैंने गेम का जो स्टार्ट किया था अपने चैनल पे, उसका रिजल्ट अनाउंस कर दिया लास्ट वीक का। ठीक है, लास्ट वीक में मैंने जितनी भी वर्कशीट कराई थी उनमें मैंने जितने भी क्वेश्चन पूछे थे मैंने सबका रिजल्ट अनाउंस कर दिया Telegram Channel पे। ठीक है, तो अगर आप लोगों को पता हो तो उसमें से एक बच्चे का नाम सूरज है, एक का पूर्णिमा है और एक बच्चा और है। ठीक है, तीन बच्चों के नाम मैंने उस पर अनाउंस किए है जिनके घर पे गिफ्ट पहुंचा दिया जाएगा एक हफ्ते के अंदर ही अंदर। ठीक है, तो ऐसे ही अगर आप लोग भी इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो ज़रूर करिए। जो बच्चे नए हैं पूरी डिटेल जानना चाहते हैं गेम के बारे में, देखो गेम में क्या है, मैं आप लोगों से क्वेश्चन पुटअप करूंगा और जो भी स्टूडेंट उसका आंसर देगा, ठीक है, उसमें से मैं बच्चे सेलेक्ट करूंगा और उसके घर पे गिफ्ट भेजा जाएगा। मैंने एक चार्ट भी प्रोवाइड किया था आप लोगों को। और अगर आपके चांस कैसे ज़्यादा हैं गिफ्ट जीतने के, अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो वीडियो को ज़रूर देखिए, मैं आपको उसके बारे में पूरी डिटेल दूंगा। ठीक है, लेकिन पहले हम लोग वर्कशीट करेंगे। वर्कशीट नंबर आपकी सात है, सब्जेक्ट English Class 8। ठीक है, डेट आपकी 9 अगस्त की है बच्चों। तो सभी बच्चे अपनी अपनी नोटबुक निकालेंगे English की, क्योंकि मेरा तरीका थोड़ा अलग है कराने का। मैं आपको हैंड टू हैंड बताता हूँ कि आपको करना क्या है और समझना क्या है। ठीक है बच्चों, तो सभी बच्चे अपना सब्जेक्ट लिखेंगे English, फिर आपने अपनी क्लास लिखोगे एट्थ। ठीक है, फिर आप अपना वर्कशीट का नंबर डालोगे। वर्कशीट नंबर बच्चों कितना है, सेवन। ठीक है बच्चों, फिर आप लोग लिखोगे डेट 9 अगस्त। ठीक है, फिर आप लोग अपना नाम लिखेंगे, फिर अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। देखो इतना लिखने के बाद आप लोग क्या करेंगे, थोड़ी देर के लिए अपना नोटबुक और पेन साइड में रख देंगे, जिससे मैं आपको अच्छी तरीके से समझा सकूं। फिर हम लोग इसके क्वेश्चन आंसर करना स्टार्ट करेंगे। ठीक है बच्चों, देखिए इसमें आपका दिया गया है एडजेक्टिव्स। ठीक है, एडजेक्टिव्स आपका कंटिन्यू किया जा रहा है पहले क्लासेस से। तो आप लोगों ने हमने पढ़ा भी था, जैसे कि मैंने आपको बताया था, कोई भी चीज़ किसी की विशेषता बताए, ठीक है, कोई भी वर्ड जो किसी की विशेषता बताए वो हमारा एडजेक्टिव होता है। ठीक है, उसकी क्वालिटी बताता है। तो लेकिन अगर हम उसे कंपेयर कर देते हैं किसी भी चीज़ से, देखो पॉजिटिव डिग्री आपकी नॉर्मल हो गई, मतलब उसकी एक वो अच्छा है, गुड। ठीक है, अब कंपेरेटिव डिग्री में आगे हम कंपेरेटिव डिग्री में क्या बताया जा रहा है, वो उससे बेटर है। मान लो एक चीज़ है वो अच्छी है, ठीक है, मैंगो है, वो क्या है, अच्छा है किस चीज़ से। फिर अब कहा जा रहा है वो बेटर है, इसका मतलब दो मैंगो हैं उसमें से कहा जा रहा है कि ये मैंगो इससे बेटर है, दो में कंपैरिजन हो रहा है टू में। ठीक है, और इसमें क्या है सुपरलेटिव डिग्री, मतलब एक का कंपैरिजन बहुत सारी चीज़ों से आ रहा है, एक बहुत अच्छा एक आम है और ये छोटे छोटे मतलब बहुत सारे आम से कि ये तो बेस्ट है, मतलब ये बेस्ट है इन सब से। तो ये डिग्रीज होती हैं जो हमें यूज़ करनी होती है तीन चीज़ में, ठीक है। गुड में आपका नॉर्मल आ गया, एक चीज़ की खासियत बताई जा रही है। अब इसमें क्या है, दो दो चीज़ों से कंपेयर किया जा रहा है, इसमें आपको बहुत सारी चीज़ों से कंपेयर किया जा रहा है, ठीक है बच्चों। तो इसमें पूरे में यही दिया हुआ है टेन तक, जितना आप देखेंगे। देखिए वेल में आपका क्या दिया है, बेटर, मतलब वेल एक नॉर्मल हो गया, अच्छा, ठीक है। बेटर मतलब उससे भी अच्छा, और बेस्ट मतलब और भी ज़्यादा अच्छा। ऐसे ही बैड, वॉर्स, वोर्थ, ठीक है। ऐसे ही आप देखेंगे तो इसमें फॉर, फर्दर एंड फर्देस्ट, ठीक है। मैनी, मैनी मतलब नंबर हो गया, फिर आपका कितना मोर, मतलब ये नंबर इससे ज़्यादा है, और मोस्ट मतलब ये मोस्ट है बिल्कुल, और सब ऐसे हैं, ठीक है। किसी भी चीज़ का तीन डिग्री मानी जाती है जब हम एडजेक्टिव पढ़ते हैं। अब चलिए बी पे आते हैं। तो सभी बच्चे क्या करेंगे, अब देखो ए में तो आपको कोई क्वेश्चन करना नहीं था, ठीक है, वो सिर्फ समझने के लिए था। सभी बच्चे अपनी नोटबुक में उतारेंगे बी, ठीक है। आप लोग ऐसे करोगे क्वेश्चन बी, सभी बच्चे नोट डाउन करेंगे। Now let us practice this by filling in the blanks, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी वर्कशीट्स कराई हैं, तो हम लोग ये नहीं लिखेंगे, मतलब जो फालतू की चीज़ें हैं ये वाला, ठीक है। इसलिए सिर्फ समझने के लिए होता है, हमें हिंट देने के लिए होता है, हम ये नहीं लिखेंगे, सीधा हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे, ठीक है। हु एवर हैज़, ठीक है। अब देखो इसमें क्या कहा गया है, पॉइंट्स इन द विनर, ठीक है। तो पॉइंट्स की जब बात आई तो इसमें पूछा जा रहा है सबसे ज़्यादा पॉइंट्स किसके थे, तो बच्चों इसमें क्या आ जाएगा आपका, मोर आ जाएगा, ठीक है। तो आप लिखोगे इसमें who has more point, who has more points in the winner, सभी बच्चे इसमें लिख देंगे मोर। चलिए अब सेकंड में दिया योर हाउस, हाउस इज, इसमें क्या क्या दिया है, फार, फार्दर, फार्थेस्ट, ठीक है, अवे देन माइन, ठीक है। अब एक की बात चल रही है तो आपका क्या आ जाएगा, फर्दर आ जाएगा, तो आप लिखेंगे इसमें फार्दर। अब देखिए थर्ड पे आते हैं, Reena is the, Reena is the क्या, अब आपका बेस्ट डांसर आ जाएगा क्लास के अंदर, क्योंकि क्लास में बहुत सारे बच्चों से कंपैरिजन किया जा रहा है। अब इसमें you should sleep then you should these days, मतलब आपका दिस डेज से किया जा रहा है तो इसमें आपका मोर आ जाएगा, मतलब सिर्फ कुछ ही चीज़ों से किया जा रहा है, ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ बस छोटी छोटी याद रखेंगे। दैट स्ट्रॉम वाज द क्या है आएगा बच्चों इसमें, क्योंकि देखो इन द हिस्ट्री की बात चल रही है, मतलब बहुत सारे लोग, तो वोट्स आएगा।
सिक्स में देखा गया है आई हैव, ठीक है। अब इंटरेस्ट किसमें कह रही है, सिंगिंग देन डांसिंग, मतलब सिंगिंग में ज़्यादा है डांसिंग से, तो आपका इसमें क्या आ जाएगा, लेस, क्योंकि अगर वो कहती कि और सब चीज़ से, सब चीज़ से कहती तो आता, आप इसका लिस्ट में लीस्ट आ जाएगा, लेस आ जाएगा बच्चों। लीस्ट तब आता है जब बहुत सारी चीज़ों से कंपैरिजन होता है, ठीक है, लेस आ गया इसमें। अब हम सेवन करेंगे, I ran far yesterday but I ran even. अब देखो यस्टरडे से कंपैरिजन किया जा रहा आज को, तो सिर्फ दो, दो चीज़ का कंपैरिजन हुआ, तो दो चीज़ के कंपैरिजन में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कंपैरेटिव डिग्री यूज़ करेंगे, मतलब जो हम मिडल वाली पढ़ते हैं, मतलब जिसमें सिर्फ दो चीज़ों से कंपैरिजन होता है। तो आप इसमें क्या लिख देंगे, आपका इसमें आ जाएगा बच्चों ये रहा, फर्दर आ जाएगा, ठीक है, आप लिखेंगे farther. This is the expensive sweater in the shop, मतलब सबसे ज़्यादा, तो बहुत सारे स्वेटर से कंपैरिजन हो रहा है, तो इसमें आपका क्या आ जाएगा, लिस्ट, ठीक है, आप इसमें लिखेंगे लिस्ट। अब एट्थ में दिया है प्रिवेंशन इज, अब आप लोगों ने ये वर्ड बहुत सुना होगा, prevention is the is better than cure, ठीक है, तो आपका बेटर आ जाएगा इसमें ये। अब टेंथ पे चलते हैं, we need information before making a decision, तो आपका इसमें क्या आ जाएगा, फर्दर, क्योंकि दो चीज़ का वो किया जा रहा है इसमें कम कंपैरिजन, ठीक है। तो आप लोग देखोगे मैंने आपके टेन क्वेश्चन कैसे कंप्लीट कराए, होपफुली सभी स्टूडेंट को बहुत अच्छे समझ में आए होंगे, ठीक है। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आप जो मैंने फिलिंग करा है वो आप फिल करिए और अपना क्वेश्चन नोट डाउन करिए। ये साइड में आपको कोई लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये जो आपको दिया हुआ है ये आपको नहीं लिखना है बच्चों, ये आपको नहीं लिखना है, ठीक है। एक सेकंड में मैं सभी बच्चों को गेम के बारे में बता देता हूँ। एक सेकंड में आपको गेम के बारे में बताता हूँ, इसमें कितना हो गया।
चलिए देखो बच्चों, ये जो है आपका एक गेम है, ठीक है, जिसमें आपका क्विज कंपटीशन चल रहा है। ठीक है, क्विज कंपटीशन जैसे मैं आप लोगों से क्या क्वेश्चन पुटअप कर रहा हूँ, ठीक है, क्वेश्चन पुटअप कर रहा हूँ, क्वेश्चन, और इसमें बहुत सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं। लेकिन एक बात देखिए, एक बच्चा है जो वीडियो को पूरी देख रहा है, ठीक है, लेकिन वही बच्चा सब आंसर पहले दे रहा है। क्यों? उसका रीज़न है। मान लो एक बच्चे ने आंसर दिया, पहले वाले बच्चे ने वीडियो पूरी देखी, उसने आंसर दे दिया, फिर उसको देख के बाकी बच्चों ने क्या करा, बाकी बच्चों ने देखा भाई इसका आंसर ये है, उन्होंने भी सेम दे दिया। तो मतलब यही हुआ ना कि एक बच्चा ऐसा है जिनने वीडियो पूरी देखी है फिर आंसर दिया है, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो उसको देखकर फिर रिपीट कर रहे हैं, ठीक है, तो वो अलग ही पता लग जाता है। देखो मान लो आप भी अगर आंसर दे रहे हो, अच्छी बात है, दीजिए, लेकिन आप वीडियो को ना अपनी जो वर्कशीट है, जो भी आपकी अपनी वर्कशीट है, जैसे आपकी आप एट्थ के बच्चे हो तो आप एट्थ की अपनी सारी वर्कशीट करिए मेरे चैनल से और वीडियो को पूरी देखिए, ठीक है। डेली आप वर्कशीट कंप्लीट करो, डेली अपलोड की जाती हैं एकदम सारी वर्कशीट प्रॉपर तरीके से, ठीक है। टेलीग्राम से चैनल पे भी शेयर की जाती हैं। बस आपको कुछ नहीं करना, वीडियो को पूरी देखना है और फिर आपको डेली वर्कशीट करनी है, ठीक है। और लास्ट देन आपको अपने दस फ्रेंड के साथ शेयर करना है बस, ठीक है। और जब आप वीडियो पूरी देखोगे और जैसे ही आपको कोई क्वेश्चन नज़र आता है, ठीक है, क्वेश्चन आप पढ़िए उसको, मैंने जो क्वेश्चन पूछा है, और फिर आप अपने घर में बड़े से किसी से पूछ के तुरंत उसका आंसर दे दीजिए, और मैं देखूंगा भाई ये बच्चा है और इसका मैं तुरंत नाम आपका उस लिस्ट में रख लूँगा और फिर मैं आपको उसका रिजल्ट अनाउंस कर दूँगा, ठीक है। फिर आपसे आपका एड्रेस लेके, आपका फ़ोन नंबर लेके आपके घर पे वो गिफ्ट सेंड कर दिया जाएगा, ठीक है। गिफ्ट की लिस्ट भी मैंने शेयर करी थी, जिस स्टूडेंट को नहीं पता हो और वो जानना चाहता है गिफ्ट की लिस्ट के बारे में तो वो बच्चा मुझे बता देगा, मैं आप लोगों को उसकी लिस्ट प्रोवाइड कर, करा दूंगा, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं work नेक्स्ट वर्कशीट में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Till then bye, be safe, stay healthy. जय हिंद, जय भारत।